Everyone, welcome again in Cardium Nursing Academy. Cardium Nursing Academy के इस यूट्यूब चैनल के अंदर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज टीम Cardium Nursing आपके लिए लेके आई है क्वेश्चन सीरीज का पार्ट 17। तो देखिए, अभी जो आपका HSSC का एग्ज़ाम होने वाला है उसके जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन हैं आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे, और साथ में ESIC के जो क्वेश्चंस हैं वो भी आपको जो हमारी क्वेश्चन सीरीज़ हैं उसके अंदर प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं वो डाले गए हैं। जैसे कि जयपुर, दिल्ली, जो अलग-अलग स्टेट के ESIC के जो क्वेश्चन पेपर थे उनसे मिक्स करके आपके लिए ये क्वेश्चन सीरीज़ बनाई जा रही है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following nerves help in raising the upper lids. कौन सी नर्व है जो हेल्प करती है अपर लिड्स को रेज करने में, ठीक है। तो optic nerve, oculomotor nerve, facial nerve या ट्राइजेमिनल नर्व, कौन सी हेल्प करती है? तो देखिए जो ऑप्शन बी है वो राइट रहेगा, ओक्यूलोमोटर नर्व। ओक्यूलोमोटर नर्व क्या करती है, जो हमारी अपर आईलिड्स होती हैं आईज की, उसको रेज करने में हेल्प करती है। क्यों? क्योंकि ये किसको सप्लाई कर रही है, यहाँ पे किसको कंट्रोल कर रही है, हमारी जो कौन सी मसल्स हैं यहाँ पे, जो लिविएटर पाल्पेब्रल सुपीरियसिस जो हमारी मसल है आईलिड की, उसको कंट्रोल कर रही है। तो उसकी हेल्प से क्या करती है, ये रेज करती है अपर आईलिड को। और जो सिलरी मसल्स होती हैं और जो मसल फाइबर होता है आइरिस को, वो किसके लिए, वो प्यूपिलरी कॉन्स्ट्रिक्शन के लिए यूज होता है। ये दोनों क्वेश्चन पूछे गए थे। फर्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने है कि अपर आईलिड को रेज करने के लिए ओक्यूलोमोटर नर्व का यूज करते हैं, लेकिन जो हमारी सिलरी मसल है और जो मसल फाइबर है आइरिस का, वो किसके काम में आता है, ठीक है। तो सिलरी मसल्स जो होती हैं वो तो क्या करती हैं, कॉन्ट्रैक्शन करती हैं नियर विजन के लिए, और जो हमारी मसल फाइबर है आइरिस की वो किस लिए काम आती हैं, प्यूपिलरी कॉन्स्ट्रिक्शन के लिए। Next question is breakdown of glycogen to the glucose. Glucose के ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन होना ग्लूकोज के अंदर, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ग्लाइकोलाइसिस, प्रोटियोलाइसिस या प्रोटियो, ये जो आपका सी और डी है ये ऑप्शन सेम ही है। तो इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो राइट रहेगा? तो देखिए जब भी ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन होता है, कब होता है, जब हम स्टारवेशन पे होते हैं, जब हमें क्या है ग्लूकोज की नीड है, तो क्या होता है, जो ग्लाइकोजन की फॉर्म में हमारे पास कार्बोहाइड्रेट स्टोर थे वो किसके अंदर कन्वर्ट हो करते हैं, हम ग्लूकोज को के अंदर कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, ग्लाइकोजिनोलाइसिस एक ऐसी प्रोसेस है जो ग्लाइकोजन को कन्वर्ट कर देती है ग्लूकोज के अंदर। यहाँ से तीन चार क्वेश्चन मैं आपको बताती हूँ, उसके बाद आपसे पूछा जाए कि ये प्रोसेस कहाँ पे होती है, तो ये होती है लीवर और मसल के अंदर होती है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ग्लाइकोजिनोलाइसिस। उसके बाद कहाँ पे होती है, लीवर के अंदर होती है और मसल्स के अंदर होती है। और सेल रेस्पिरेशन का फर्स्ट स्टेप कौन सा होता है, फर्स्ट स्टेज जो होती है वो होती है ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है। ग्लाइकोलाइसिस क्या है, सेल रेस्पिरेशन का फर्स्ट स्टेज है।
उसके बाद में हम बात करते हैं जिसके अंदर क्या होता है कि जो कन्वर्शन हो जाता है, अगर हम ग्लाइकोलाइसिस की बात करते हैं तो उसके अंदर क्या हो जाता है, कन्वर्जन हो जाता है किसका, ग्लूकोज का दो पायरुविक पायरुविक एसिड के मॉलिक्यूल्स के अंदर, तो वो ग्लाइकोलाइसिस है। और अगर ग्लाइकोजन ब्रेकडाउन होता है ग्लूकोज के अंदर उसको बोलते हैं glycogenolysis. Next question is the major chemical compound found in human kidney stone. Human kidney stone के अंदर कौन सा मेजर केमिकल कंपाउंड देखने को मिलता है? तो urea, calcium oxalate, calcium carbonate या कैल्शियम सल्फो, कौन सा देखने को मिलता है? तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट रहेगा, calcium oxalate. Calcium oxalate calcium containing compounds होते हैं जो क्या होते हैं, क्रिस्टलाइन फॉर्म के अंदर प्रेजेंट होते हैं, कहाँ पे, यूरिन में। तो वो क्या बनाते हैं, 80% तक जो स्टोन देखने को मिलती है वो कैल्शियम ऑक्सलेट की देखने को मिलती है, ठीक है, या फिर कैल्शियम फॉस्फेट की, ठीक है। तो 80% तक जो स्टोन होती हैं वो किससे मिलके बनी होती हैं, कैल्शियम ऑक्सलेट की होती हैं। Next question is what is the cardinal sign of meningitis. Meningitis का कार्डिनल साइन कौन सा है? Chvostek sign, Trousseau sign, Kernig sign या फिर ओर्टोलानी साइन। कौन सा साइन है जो किसको रिप्रेजेंट करता है, मेनिंजाइटिस को? तो यहाँ पे जो कर्निंग साइन है वो रिप्रेजेंट करता है, कार्डिनल साइन पूछा है यहाँ पे, तो वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे, कर्निंग साइन को, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कर्निंग साइन के अंदर क्या होता है कि जब भी हम क्या करते हैं, सुपाइन पोजीशन में लेट के अपनी जो लेग है उसको एक्सटेंड करते हैं अपवर्ड, ठीक है, तो वो क्या करती है, पेन कोज करती है, स्पाज्म कोज करती है। और स्पाज्म कहाँ पे होता है, कौन सी मसल्स के अंदर होता है, हामस्ट्रिंग्स मसल के अंदर, H A M S T R I N G, hamstrings जो मसल्स होती हैं उसके अंदर क्या होता है, पेन होता है और स्पाज्म होता है। So option C is right. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हर AIIMS से लेके हर छोटे से छोटे एग्जाम के अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद में major temperature of paediatric ward should be, major जो टेम्परेचर होता है पीडियाट्रिक वार्ड का वो कितना होना चाहिए, तो इट इज 20, 36 और 28 या फिर 10। तो option C is right, 28 degree Celsius. Next question is which national programme is not related to the child health and welfare, ठीक है, कौन सा प्रोग्राम है जो रिलेटेड नहीं है चाइल्ड हेल्थ और वेलफेयर से? तो सी एस एस एम ये क्या है, child survival and safe motherhood, R C H reproductive child health या फिर डोट्स या फिर I C D S integrated child development programme. तो कौन सा प्रोग्राम है? देखिए ये सारे जो ए बी और डी तीनों के तीनों जो प्रोग्राम है वो हमारे चाइल्ड सर्वाइवल एंड वेलफेयर के अंदर आते हैं, लेकिन जो डोट्स है जो 1996 है वो हमारे चाइल्ड हेल्थ एंड वेलफेयर के अंदर नहीं आता। Option C is right.
Breakbone fever is common in infection with, ठीक है, ब्रेकबोन जो फीवर होता है वो कॉमन किसके इन्फेक्शन के साथ होता है? स्टेफाइलोकोकस पायोजन, डेंगू वायरस या फिर चिकनगुनिया फीवर या फिर येलो फीवर। तो ये किसके साथ एसोसिएटेड होता है? डेंगू वायरस के साथ। क्रैकिंग एंड अल्सरेशन और ulceration of lips and angles of the mouth. देखिए जो आपका माउथ के जो एंगल्स होते हैं और जो, अ, क्या हो जाती है लिप्स यहाँ से साइड से क्या हो जाते हैं, कट हो जाता है, क्रैकिंग हो जाती है, अल्सरेशन हो जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं? पायोरिया, चिलोसिस, सोर्डिस या फिर कैलकुलस। तो उसको हम बोलते हैं चिलोसिस, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question is which nutrient loss during the washing of vegetables. जब आप वेजिटेबल्स को वॉश करते हैं तो कौन सा न्यूट्रिएंट है जो लॉस्ट हो जाता है? प्रोटीन, विटामिन्स, रेटिनॉल या मिनरल्स। तो देखिए ऑलवेज यही बोला जाता है कि जब भी आप अपने घर पे वेजिटेबल्स को मतलब कट करते हैं उससे पहले ही उनको वॉश कर लेना चाहिए, क्योंकि वॉश करने के बाद अगर आप कट करते हो तो जो सारे विटामिन्स हैं वो क्या हो जाते हैं, वॉश आउट हो जाते हैं पानी के साथ ही। तो इसीलिए जो विटामिन्स हैं वो क्या हो जाते हैं, वॉश हो जाते हैं during washing of vegetable. Next question is dash agent that prevent multiplication और ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया। कौन से एजेंट है जो ग्रोथ को और मल्टीप्लिकेशन को रोकते हैं, ठीक है, प्रिवेंट सिर्फ मल्टीप्लिकेशन और ग्रोथ के लिए बोला है। डिसइंफेक्टेंट, बैक्टीरियोस्टेट, एंटीसेप्टिक या फिर बैक्टीरियोसाइड्स। तो रोकता कौन है? बैक्टीरियोस्टेट। और किल कौन करता है? बैक्टीरियोसाइड्स। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, स्टैट मीन्स रोकना। Option B is right. Next question is who is who called father of medicine. Father of medicine किसको बोला गया है? Louis Pasteur, Hippocampus, Lord Lister या फिर हिप्पोकैरेट्स। तो जो हिप्पोकैरेट्स हैं उनको क्या बोला गया है? Father of medicine. Option D is right. Next question is development and modification of behaviour occur due to. Development और जो मॉडिफिकेशन होता है बिहेवियर का वो कैसे होता है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? या फिर ये जो क्वेश्चन है ये क्या शो कर रहा है कि development and modification of behaviour occur due to, किसकी वजह से होता है हमारा मॉडिफाई जो बिहेवियर है हमारा किसकी वजह से होता है, डेवलपमेंट कैसे होती है? तो मैचुरेशन की वजह से होती है कि हम मैच्योर हो रहे हैं, लर्निंग की वजह से होती है, या थिंकिंग से होती है, या कंडीशनिंग से होती है। तो देखिए जब भी आपका बिहेवियर मॉडिफाई होता है तो वो किस चीज़ से होता है? न्यू लर्निंग से होता है। और न्यू लर्निंग को अगर हम डिफाइन करें तो वो क्या होता है? Modification of the behaviour. तो learning is the right answer. Next question is which of the following is primary sign of labour. कौन सा प्राइमरी साइन है लेबर का? Uterine contraction, abdominal contraction, pushing off by mother या इंट्राथोरेसिक प्रेशर। तो option A is right, uterine contraction. जब भी मदर के अंदर यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन आनी स्टार्ट हो जाती है, यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट कर देता है, ये क्या था? प्राइमरी साइन होता है लेबर का।
Next question is in the prevention of communicable disease the primary prevention result from. Primary prevention हम कैसे कर सकते हैं? तो लेवल ऑफ प्रिवेंशन मैंने आपको बिल्कुल टोटली एक वीडियो चैनल पे बना के दी है जिससे आप एक एक क्वेश्चन को इजीली समझ सकते हो। उसमें अर्ली डायग्नोसिस से रिलेटेड भी सारे क्वेश्चन हैं, इम्यूनाइजेशन से रिलेटेड भी, आइसोलेशन एंड ट्रीटमेंट से रिलेटेड भी, कि कौन से लेवल पे आपको कौन सी प्रिवेंशन करनी चाहिए, तो वो वीडियो आप देख सकते हो। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि प्राइमरी प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं। प्राइमरी प्रिवेंशन के अंदर के पहले से ही प्रोटेक्ट करना, तो वो हम कैसे कर सकते हैं? इम्यूनाइजेशन से। Option A is right. Next question is dash is the ball and socket joint. Ball और सॉकेट जॉइंट कौन सा होता है? Hip joint, knee joint, elbow joint या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए हिप जॉइंट जो होता है वो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट होता है। बॉल और सॉकेट जॉइंट कैसे होता है कि लाइक एक सॉकेट बना हुआ है, जैसा हमारा स्विचेस का सॉकेट होता है, उसके अंदर क्या हो जाती है, एक बॉल लाइक जो स्ट्रक्चर है वो फिट हो जाता है। तो जो हमारा हिप जॉइंट है वो ऐसी ही अपीयरेंस है, इसीलिए उसको क्या बोला गया है, बाल एंड सॉकेट जॉइंट बोला गया है। तो बने रहिए Cardium Nursing के साथ। हम आप जल्द से जल्द हम आपके लिए जो आपकी क्लासेस हैं वो भी कंटिन्यू करने का ट्राई करेंगे। Thank you.